Friends welcome back to my channel cricket view. तो आज का दिन का जो पहला मुकाबला था उसमें दिल्ली हार चुकी है, वो सिर्फ 127 रन बना पाई थी। जी हाँ, जो सबसे बैलेंस साइड लग रही थी इस टूर्नामेंट में या इस सीज़न में कह सकते हैं हम, वो हार गई। उन्होंने सिर्फ 127 रन बनाए 9 विकेट के नुकसान पे। आज दिल्ली की तरफ से पृथ्वी शॉ नहीं खेले और रसल नहीं खेले सामने से के के आर की तरफ से। के के आर ने मुकाबला जीता। आइए शुरुआत से बात करते हैं। पहले शिखर धवन और स्टीव स्मिथ बल्लेबाजी करने आते। स्टीव स्मिथ ने अच्छी बैटिंग की, थर्टी नाइन रन बनाए थर्टी फोर बॉल्स में। इनकी अच्छी इनिंग्स थी, इनकी इनिंग के कारण ही पहुंच पाई 127 तक। शिखर धवन की भी तेज़ कह सकते मतलब अच्छे क्लासिकल 20 रन थे। ओपनिंग पार्टनरशिप अच्छी जा रही थी। शिखर धवन के 20 रन थे, उसके 24 रन थे, पाँच चौके थे उसमें, 20 रन तो चौके से ही आ गए। स्टीव स्मिथ के 39 थे। स्टीव स्मिथ को लॉकी फर्गसन ने बोल्ड किया था और शिखर धवन लॉकी फर्गसन की बॉल पे कैच आउट हो गए, मतलब वो कट मारने गए, वेंकटेश अय्यर ने कैच पकड़ लिया। फिर आते श्रेयस अय्यर। आज अनलकी रहे श्रेयस अय्यर, जो बॉल डाली सुनील नरेन ने पढ़ नहीं पाए और बहुत ज़बरदस्त टर्न हुई और बोल्ड हो गए वो। फिर उसके बाद ऋषभ पंत ने भी अच्छी बैटिंग की, थर्टी नाइन रन बनाए उन्होंने भी। और शिमरन हेटमायर आते फिर बैटिंग पे, उन्होंने चार रन बनाए। ललित यादव ज़ीरो, अक्षर पटेल ज़ीरो, अश्विन ने नौ रन बनाए, कगिसो रबाडा पहले गेंद पे आउट हुए और आवेश खान ने पाँच। और टोटल स्कोर हो चुका था दिल्ली का 127। एक वक्त पे तो ऐसा लग रहा था दिल्ली 20 ओवर भी नहीं खेल पाएगी, बट उन्होंने खेले, बहुत बढ़िया किया। संदीप वॉरियर खेले आज, उन्होंने दो ओवर डाली और एक भी विकेट नहीं झटके, पंद्रह रन दिए। टीम साउदी भी खेले, उन्होंने चार ओवर डाली, तीस रन दिए, एक विकेट झटकी। लॉकी फर्गसन ने सिर्फ दो ओवर डाले आज और उसमें भी दो विकेट झटक ली उन्होंने। और वरुण चक्रवर्ती ने चार में चौबीस रन दिए, एक भी विकेट नहीं झटकी। सुनील नारायण ने नौ दो विकेट झटके, अठारह रन देकर। वेंकटेश्वर अय्यर ने आज चार ओवर डाली, जैसे शिवम दुबे हो गए, हार्दिक पांड्या हो गए, वैसे ही ये निकले हैं एकदम बॉलिंग ऑलराउंडर। विजय शंकर भी कह सकते हैं उनके जैसे ही। चार ओवर में उनतीस रन दे के दो विकेट झटके और बहुत बढ़िया गेंदबाजी करी उन्होंने। फिर आती है के के आर बैटिंग पे। के के आर आती है, शुभमन गिल ने आज अच्छी बैटिंग करी, तीस रन बनाए उन्होंने गिल ने। और वेंकटेश अय्यर आज जल्दी आउट हो गए, चौदह ही रन बना पाए अनफॉर्चुनेटली। राहुल त्रिपाठी भी जल्दी आउट हो गए, उन्होंने भी नौ ही रन बनाए। फिर नीतीश राणा ने छत्तीस रन बनाए, इनकी पारी आज अच्छी लगी। नीतीश राणा आज जिम्मेदारी से खेला, आखिरी तक टिके रहे। ओयन मॉर्गन ज़ीरो पर आउट हो गए। सुनील नरेन ने इक्कीस रन बनाए, रबाडा को कूट दिया उन्होंने आज, दो छक्के लगाए, एक चौका लगाया रबाडा को। दिनेश कार्तिक ने बारह रन बनाए चौदह गेंदों में। आवेश खान, लॉकी फर्गसन ने एक भी नहीं और टीम सऊदी ने तीन। और आराम से ये मुकाबला के के आर ने जीत लिया। एक अठारह दशमलव दो गेंदों तक मुकाबला गया, फिर के के आर ने जीत लिया 130 रन बने सात विकेट के नुकसान पे। तो आपको आज का मुकाबला कैसा लगा प्लीज़ कमेंट्स के थ्रू बताइए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कीजिए। मैं मिलता आपका अगली वीडियो में। उससे पहले आप एक चीज़ मुझे बता दीजिए, आपको पॉइंट्स टेबल के ऊपर वीडियो चाहिए क्या? आप वो बता दीजिए, मैं बना दूंगा। और वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता आपको अगली वीडियो में। जब तक प्लीज़ स्टे सेफ।